Good to see you students. This is Baqir. Welcome to the question and answer series of Pastoralists in the Modern World. इस लेक्चर सीरीज में हम क्लास नाइन्थ की हिस्ट्री का chapter Pastoralists in the Modern World के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को डिस्कस कर रहे हैं। लास्ट लेक्चर की मदद से हमने बहुत सारे क्वेश्चंस एंड आंसर्स को डिस्कस किया है। नेक्स्ट है what were the steps taken by the British government with regard to the nomads and pastoralists? Question ये पूछ रहा है स्टूडेंट्स कि क्या क्या और कौन से स्टेप्स लिए गए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने नोमेड्स एंड पेस्ट्रोलिट्स को लेकर। Steps taken by British government with regard to the nomads and pastoralists. इस बात को हम काफ़ी अच्छे से जानते हैं स्टूडेंट्स कि अंडर द कॉलोनियल गवर्नमेंट बहुत सारे स्टेप्स लिए गए जिससे इनकी लाइफ पर काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ा और ये एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी मैं कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। The steps taken by the British government changed the life of nomad and pastoralists drastically. They were pushed in every measurable condition. Under the colonial government जो स्टेप्स लिए गए थे नोमेड्स और पेस्ट्रोलिट्स की लाइफ में बहुत सारी चेंजेस आई ड्रेस्टिकली और जिससे जो है इनकी कंडीशन काफ़ी बुरा होना स्टार्ट हुआ, यानी बुरा कंडीशन देखने को मिला। The actions of the Britishers towards them are they convert most of the grazing land as agriculture farms. जैसे कि हमने भी देखा कि बहुत सारे जो अनकल्टिवेटेड लैंड थे, जो grazing land means uncultivated land थे, उनको कल्टिवेट बना दिया गया। तो इनके पास जो पास्चर्स की कमी होने लगी, पानी पास्चर्स की जब कमी होना स्टार्ट हुआ तो बहुत सारे लोग कैटल रखना, अपने पास कैटल रखना भी कम कर दिए, जिससे कि ऑर्डिनरी लाइफ के ऊपर काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ा। Various forest act were passed and many areas in forest which was full of resource were marked as reserved and entry to such places were restrict for nomads and pastoralists. Uh, बहुत सारे जो ऐसे फॉरेस्ट थे जो कि फ्यूचर में काफ़ी यूज़फुल था या।
काफ़ी फ़ायदेमंद ऐसे फॉरेस्ट को रिजर्व फॉरेस्ट कहा गया। तो ये कमर्शियल पर्पल के लिए यहाँ पे कोई जाने नहीं देते थे। और हम जानते हैं स्टूडेंट्स, हमने डिस्कस किए थे कि फॉरेस्ट को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया, reserved, protected and village. Village और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में तो जाना अलाउड था, बट इनको टाइम तय करने होते थे कि कब और क्यों जाना है और कितने घंटे आप और कितने दिन रहोगे। रिजर्व में तो बिल्कुल जाना अलाउड नहीं था क्योंकि कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ किए जाते थे। The wandering activity of nomad were considered a crime for punishable offence. तो जो वंडरिंग कम्युनिटीज है उन कम्युनिटीज को आ, क्या डिक्लेयर कर दिया गया? क्रिमिनल ट्राइबल डिक्लेयर कर दिया गया। The Britisher made all the activity pertain to the nomads and pastoralists as the uh, taxable event and uh, impose tax for each and every uh, activity associated with them. So students, इसी के साथ हमारा जो लेक्चर सीरीज़ है क्वेश्चन एंड आंसर का ये ख़त्म होता है। अगर आपको कोई भी क्वेरीज, कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम रहता है, क्योंकि प्रिपरेशन का समय है, तो I hope कि आप लोग तैयारी काफ़ी अच्छे से कर रहे होंगे और इस दौरान आपको कोई भी क्वेरीज, कोई भी डाउट रहता है तो आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ कनेक्ट होकर जोड़ सकते हैं हमसे और अपनी क्वेरीज हमें बिल्कुल बता सकते हैं। Thank you so much students, thanks for watching, bye bye, have a good day.